लोग सब चुनावा थे ही इवियम पर बड़ा बवाल मूज़ी में 300 से अधिक इवियम पकड़े जाने का दावा जाने क्या है वाइरल वीडियो की सच्चाई शोशल मीडिया पर इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन यानी इवियम का एक वीडियो काफी वाइरल हो रहा है वीडियो में कुछ लोग एक कमरे से कई इवियम पॉक्स को एक जगा से दूसरी जगा लेकर जाते वे दिखाय दे रहे हैं यूजर्स वीडियो शेयर करते वे दावा कर रहे हैं कि चंदोली के स्थाने लोगों ने एक दुकान के अंदर रखी लगबख तीन सो अधिक एवियम मशीन पकड़ी है गोरतलब है देश में लोगसबा चुनाव इस साल अप्रेल और माइक तक होने की उमीद है वरतमान लोगसबा का कारेकाल 16 जून को समाप्त होने वाला है क्या है पूरी खबर इस वीडियो में आपको विस्तार से बताएं लेकिन उससे पहले आप ये बताएं कि या लोगसबा चुनाव एवियम की बजाए बैल अट पिपर से होने चाहिए और हाँ सच्ची और निश्पक्ष खबरों के लिए MSTV इंडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्या है खबर शोशल मीडिया प्लेट फॉर्म एक्सपर वीडियो को शेर करते हुए एक यूजर इंजिनियर मनीश रजाक ने लिखा उत्तर प्रदेश में लोक तंत्र से खिलवार चंदोली के स्थाने लोगों ने एक दुकान के अंदर रखे लगबग 300 से अधिक EVM मशीन पकड़े चुनाव खत्म होने के बाद EVM यहां कैसे आए इसका जवाब कौन देगा हैस्टेग इंडिया अगेस्ट EVM हैस्टेग EVM हटाओ लोक तंत्र बचाओ क्या है वाईरल वीडियो के सच्चाई हमने वाईरल वीडियो की पर्ताल के दावे से संबंधित की वर्ड्स के साथ गूगल पर सच्च किया एक वाइरल वीडियो की रिप्लाई में हमें चंदोली पुलिस का रिप्लाई मिला पोस्ट में बताया गया कि उप्रोक्ट वीडियो सामाने निर्वाचन 2019 के बाद इवियों को जमा करते समय का जिसे वर्तमान का बताकर अफवाः फैलाए जा रहा है प्रात्मिक्ता पोस्ट करने वाले के विरुद अभ्योग पंजिकरित किया गया है ऐसे ब्रामक अफवाः फैलाने वालों के विरुद अभ्योग पंजिकरित कर विदिक कारवाई की जाएगी वहीं चंदोली की DM के आधिकारी के X अकाउंट पर एक पोस्ट में बताया गया कि ये वीडियो वश 2019 के लोगसमद चुनाव के दोरान EVM को जमा करते समय का है जिसे ब्रामक तावे से शेर किया जा रहा है